नमस्कार, आप देख रहे हैं BIZ Tak और मैं हूँ आपके साथ श्रेया ठाकुर। Hisab Kitab के दूसरे एपिसोड में आपका बहुत बहुत स्वागत है। तो आज के एपिसोड में हम चर्चा करने वाले हैं कर्ज को लेकर। आंकड़े बताते हैं कि 2014 में भारत पर चौवन लाख करोड़ रुपए का कर्ज था, जो कि 2024 में ये आंकड़ा बढ़कर हो गया है 205 लाख करोड़ रुपए, यानी 10 साल में भारत पर कर्ज चार गुना बढ़ा है। और इसी को लेकर राजनीतिक बहस छिड़ी हुई है और इसी पे आज चर्चा करेंगे। हालाँकि दूसरे एपिसोड में, मतलब पिछले एपिसोड में Hisab Kitab के हमने चर्चा की थी ओल्ड पेंशन स्कीम को लेकर और नेशनल पेंशन स्कीम को लेकर, जिसपे आपके बहुत सारे कमेंट्स, टिप्पणियाँ और सवाल आए हैं। वो सवाल भी लेंगे और शो के आखिरी सेगमेंट में, आखिर में आपके सारे सवाल के जवाब देंगे Tak चैनल्स के managing editor Milind Khandekar sir. Sir नमस्कार।
नमस्कार।
सर सबसे पहले तो दर्शकों को ये बताइए कि कर्ज का Hisab Kitab कैसे होता है, ये दर्शकों को समझाइए।
नहीं तो देखिए, सबसे पहले तो जो आपने आंकड़ा पेश किया और जिसकी सोशल मीडिया में पिछले हफ्ते भर से चर्चा रही है, वो ये है कि 2014 में चौवन लाख करोड़ कर्ज था और अब वो दो लाख पाँच हज़ार, दो, दो लाख, दो सौ पाँच लाख करोड़ हो गया।
जी।
मतलब लगभग लगभग ये जो कर्ज अगर आप देखेंगे भारत सरकार का, या इसको हम कहते हैं ये देश पर कर्ज है, सिर्फ भारत सरकार का नहीं, राज्य सरकारों का भी कर्ज इसमें शामिल है। तो जितना भी कर्ज देश में लिया गया है सरकारों की तरफ से, वो चार गुना के करीब ये अब बढ़ गया है। तो इस पर काफ़ी राजनीतिक बहस हो रही है, टीका टिप्पणी हो रही है पक्ष के ऊपर विपक्ष की तरफ से कि देखो जी देश तो डूब ही जाएगा, इतना कर्ज हो गया है, इतना कर्ज से कैसे देश आगे बढ़ पाएगा, या ये जो दिख रहा है, जो विकास भी दिख रहा है, वो सब कर्ज के नाम पर ही हो रहा है। तो हमने Hisab Kitab इस बार मैंने ये सोचा कि हम इसकी राजनीति में नहीं पड़ेंगे कि कौन सही है कौन गलत है, क्योंकि इसका फैसला आने वाले वर्षों में होगा कि ये सही था या गलत था, कर्ज लेना सही है या नहीं है, ये क्यों लिया जाता है कर्ज, ये हम आज समझने की कोशिश करते हैं और उसका इस्तेमाल कैसे होता है, भारत में क्या हुआ है, ये आज के हमारे Hisab Kitab का विषय है। इसी पर मैंने जो अपना न्यूज़लेटर है Hisab Kitab वो लिखा है, तो आज हम इस पर बात करते हैं।
जी बिल्कुल सर, इसी से मेरा दूसरा सवाल ये है कि देश को आखिर कर्ज लेना ही क्यों पड़ता?
देखिए तो श्रेया, एक हम लोगों की एक गलतफहमी है, या हमको ये लगता है कि सरकारें अपने आप ही चल जाती है, तो अपने आप सरकार कभी नहीं चलती है। सरकार भी किसी, मान लीजिए अगर कोई व्यापार है या कंपनी कहें आप उसको, उसमें और एक सरकार में अंतर ये है कि दोनों के पास जो है वो इनकम है और उनके खर्चे हैं, मतलब एक्सपेंसेस हैं।
जी।
तो जो सरकार होती है उसके पास जो इनकम होती है वो होती है, मुख्य तौर से मैं कह रहा हूँ ये बात, जो लोगों से वो टैक्स वसूलती है, ये सबसे बड़ा जरिया होता है। और उसकी एक सीमा होती है कि आप कितना टैक्स लोगों से ले सकते हैं और उतनी ही उसकी आमदनी मोटी मोटी हो सकती है। और अगर आप कर्ज का बोझ भी ज़्यादा लोगों पर डाल देते हैं तब भी लोग हाय हाय मचाते हैं, उनके ज़िंदगी में दिक्कत आ जाती है। तो इसलिए एक सीमा होती है कि सरकार टैक्स कितनी बढ़ा सकती है। और भी ज़रिए होते हैं सरकार के इनकम के, जैसे डिसइन्वेस्टमेंट जिसको हम कहते हैं कि भाई आपके पास कोई पुरानी कंपनियां हैं उसके शेयर आपने बेच दिए, उससे भी आपने कुछ कमाई कर ली, या डिविडेंड मिलता है कुछ सरकार ये कंपनियों में सरकार का विनिवेश है। लेकिन ये सब बहुत छोटे छोटे उसके अंश होते हैं। मुख्य जो आमदनी होती है वो होती है टैक्स से। लेकिन होता क्या है कि साल दर साल सरकार के खर्चे बढ़ते जाते हैं और दो तरह के खर्चे होते हैं। एक खर्चा होता है जो आप कह सकते हैं कि जो पिछली बार भी आपने एपिसोड में वेलफेयर की बात कही थी कि शिक्षा है, स्वास्थ्य है, किसानों को मदद करनी है, मुफ्त राशन देना है, तो ये ज़रूरी है, ये सम, मतलब सरकार का काम ही लोक कल्याण है, तो इसलिए एक तो उस पर ये खर्च होता है।
जी।
और एक दूसरा इसके साथ साथ सरकार को काम करना है कि भाई हाईवे बनाना है, एयरपोर्ट बनाना है, रेलवे स्टेशन बनाना है, स्कूल बनाना है, अस्पताल बनाना है।
इंफ्रास्ट्रक्चर जी।
तो ये दोनों तरह के अलग अलग, एक को आप जो दूसरा वाला खर्च है उसको आप कह सकते हैं कैपिटल एक्सपेंडिचर, और पहला वाला जो होता है वो होता है कि भाई ऑपेक्स या ऑपरेटिंग एक्सपेंडिचर। ये दो तरह के खर्चे होते हैं। तो ये खर्चे साल दर साल, हर साल आप जब देखेंगे कि जब अभी फरवरी में सरकार बजट पेश करेगी तो ये बताएंगे भाई इतने लाख करोड़ का सरकार को घाटा है।
जी।
तो अब ये घाटा तो ये घाटा तो ये हर साल घाटा ऐसे बढ़ते जाता है, क्योंकि ये खर्चे और आमदनी की जो का दायरा है वो कितना भी कम हो जाए लेकिन वो कभी पॉजिटिव या ज़ीरो नहीं हो सकता है।
नहीं हो सकता। जी।
तो इसलिए सरकार को जाकर कर्ज उठाना पड़ता है, और कर्ज जो है वो सरकार देश से उठाती है और विदेश से उठाती है। हमारे स्थिति में, हमारे देश के केस में अच्छी बात यह है कि जो कर्जा हम उठाते हैं वो हम अपने देश से ही उठाए। ज़्यादातर खर्चा जो हमने जैसे 200 लाख 205 लाख करोड़ की बात कर ली है, उसका ज़्यादातर हिस्सा जो है वो देश से ही है। तो इसलिए हमारे जो विदेशी मुद्रा को या विदेश में देनदारी नहीं, जो भी है वो हमारी अपनी देश की देनदारी है। सरकार क्या करती है कि एक बॉन्ड जारी करती है, मतलब रिजर्व बैंक सरकार के बिहाफ पे, और वो बैंकों को या विभिन्न संस्थाओं को बेचती है और वो आप 12 साल का बॉन्ड होता है, 25 साल का बॉन्ड होता है, उसके बाद वो पैसा सरकार लौटा देती है। तो ये इस तरह से सरकार हर साल एक तरह से कर्जा लेती रहती है और ये जो दुष्चक्र आप कह सकते हैं, इससे कभी भी कोई सरकार बाहर निकल नहीं पाती है।
हाँ, निकल नहीं पाते।
तो ये कोई ऐसा अजूबा नहीं हुआ है कि 10 साल में जो है हमारा कर्जा इतना बढ़ गया है।
चार गुना बढ़ गया। जी बिल्कुल सर। तो सर अगर हम कंपेयर करें अमेरिका चाइना से तो उस पर भी बहुत भारत से कई गुना ज़्यादा कर्ज है। तो आखिर ये पता कैसे लगाएँ कि जो देश पे कर्ज है वो <coughs> कर्ज लेकर वो देश अच्छी स्थिति में है या बुरी स्थिति में?
देखिए, अब अगर आप हमारी जो अपनी समझ कह लीजिए, हम जिस समाज में पलते बढ़ते आए हैं वहाँ पे तो कर्ज लेना बुरा माना जाता है कि नहीं, कर्ज लेना कर्ज में डूबा हुआ है अच्छा नहीं माना जाता है।
जी। बिल्कुल।
लेकिन जैसे हाल के वर्षों में दुनिया में व्यापार होता है तो उसमें कर्ज लेकर व्यापार करना या कर्ज लेकर कोई चीज़ें बनाना ये आम हो गया है। तो आपने चूँकि बात कही अमेरिका की, चीन की और और देशों की, तो ये इनका कर्ज भारत के मुकाबले बहुत ज़्यादा है, कई गुना ज़्यादा है।
जी।
मेरे पास ठीक ठीक आंकड़े मौजूद नहीं है, लेकिन ये भी ध्यान रखिए कि इनका आकार भारत के मुकाबले इकोनॉमी का आकार जो है, चीन का आकार हमसे छः गुना बड़ा है, ठीक है ना।
जी। हम्म। जी।
तो ये बात है कि ये इन, इनकी इकोनॉमी भी बड़ी है और इनका कर्जा भी ज़्यादा है। तो इसको देखने का एक तरीका ये होता है, जो आपने सवाल पूछा कि GDP के अनुपात में कर्जा कितना है। ठीक है, अगर आपका GDP 100 है और आपका कर्जा जो है मान लीजिए पचहत्तर है रुपया है, तब आपका रेशो हुआ 75। और एक मोटा मोटा ये माना गया है कि अगर आपका ये जो रेशो है, आपका जितना GDP मतलब देश पूरे साल भर में जितना उत्पादन करता है, जितना कुल कारोबार करता है, उसके अगर आप 60 प्रतिशत से नीचे है, तब तो ये माना जाता है कि आप लो रिस्क है।
हम्म।
और जैसे मैंने कहा ना कि दुनिया में बहुत कम देश है जिनका बिल्कुल कर्ज नहीं है, ज़्यादातर देशों पर कर्जा है।
हम्म।
ब्रुनई है या कुवैत हुआ, इन पर चार से छः परसेंट कर्ज है, मतलब ना ना के बराबर कर्ज है।
हम्म। कुवैत हुआ। हम्म।
लेकिन ज़्यादातर देशों पर साठ प्रतिशत से ज़्यादा ही कर्ज होगा।
हम्म।
दूसरी कैटेगरी जिसमें भारत इस समय है वो है नब्बे प्रतिशत से, अगर आपका सौ GDP है और नब्बे अगर आपका रुपया कर्जा है, तो ये कि भाई आप सौ रुपया तो आप हर साल उत्पादन कर रहे हैं और आपकी देनदारी है नब्बे की, तब नब्बे के अंदर अगर आप हैं, नब्बे प्रतिशत के अंदर, तब ये मॉडरेट मॉडरेट रिस्क माना जाता है।
जी। हम्म।
और हमारे मामले में अभी जो हमारा रेशो है वो है इक्यासी परसेंट, मतलब इक्यासी प्रतिशत।
हम्म।
जो नब्बे से पार है वो माना जाता है हाई रिस्क। अभी चूंकि आपने बात की चीन की और अमेरिका की और यूके की, तो ये सारे देश जो है, चीन का ये रेशो जो है 200 प्रतिशत है, मतलब अगर आप खतरा मानिए तो उससे बहुत ऊपर है।
जी। हम्म। जी।
अमेरिका लगभग डेढ़ सौ पर है, इसी में यूके भी इसी के आसपास है।
हम्म।
तो कहने का मतलब ये है कि अगर आप बड़े देशों के से तुलना करें तो भारत का जो रेशो है वो अभी भी सेफ़ जोन में है या मॉडरेट जोन में है।
हम्म। हम्म। हम्म।
लेकिन अब IMF ने ये कहा है कि जिस रफ्तार से आप कर्जे ले रहे हैं ये 2028 तक 100 प्रतिशत तक पहुँच जाएगा, जो कि एक खतरे के निशान से ऊपर है।
हम्म। हम्म। जी सर।
तो ये कुल मिलाकर स्थिति है अभी हमारी।
हम्म। तो जैसा कि आपने IMF का ज़िक्र किया सर, तो IMF ने जो कहा है कर्ज को लेकर, तो इस पे आप क्या सोचते हैं? क्या क्या सच में भारत की स्थिति खराब हो सकती है?
देखो, एक चीज़ मैं पहले बताना रह गया कि भारत का जो ये रेशो है ये करीब 2018 तक, मतलब कोविड के पहले तक, ये अगर अभी जैसे इक्यासी परसेंट है तो ये इक्यासी परसेंट आज से लगभग 20 बरस पहले था, मतलब 2004-5 में हम लोग इस लेवल पे थे।
जी। हम्म। ठीक है।
उसके बाद में लगातार ये जो लेवल है ये गिरते गिरते 2018 में 70 परसेंट पे आ गया।
हम्म।
वो क्यों आ गया? ऐसा नहीं कि हमने कर्ज लेना कम कर दिया, हमारे GDP बढ़ने की रफ्तार बढ़ गई। तो हम हमारा चूंकि जैसे मान लीजिए अगर आप अभी सौ रुपया कमा रहे हैं और आपकी कमाई दो सौ रुपया हो गई, लेकिन आपने पहले साठ रुपया कर्ज लिया था और अब अस्सी रुपया कर्ज लिया, तो वो उस तरह से अनुपात में भारत की 2018 आते आते जो हमारी GDP और कर्ज का रेशियो था वो आ गया सत्तर के आसपास आ गया था।
हम्म। जी बिल्कुल। हम्म।
फिर क्या हुआ कि जब कोरोना वायरस आ गया, लॉकडाउन लग गया पूरी दुनिया में, तो सारी दुनिया की सरकारों को कर्ज लेना पड़ा।
हम्म।
भारत सरकार ने भी कर्ज लिया और कर्ज लेने के बाद आ, में क्या हुआ कि उस समय GDP भी गिर गई थी, आपको याद होगा 2020 में देश की GDP भी गिर गई और कर्ज भी बढ़ गया।
हम्म। जी। काफ़ी। हम्म।
तब हमारा जो लेवल है, जो हमारा मैंने कहा ना 2018 तक नीचे जा रहा था वो, तो 2019-20 से ये ऊपर जाना शुरू हो गया और ये उस वक्त 89 परसेंट पर पहुंच गया था, मतलब जो खतरे के निशान से लगभग वहीं पास पहुंच गया था।
हम्म। शुरू। हम्म।
उसके बाद से अगर आप देखेंगे कि ये लगातार वापस गिर रहा है, ये चौरासी हुआ और अब इक्यासी पे आके रुका हुआ है।
हम्म।
IMF ने ये ज़रूर कहा है कि ये सौ परसेंट हो सकता है, लेकिन ये भी कहा है कि अगर भारत ने अपनी चीज़ें डिसिप्लिन रखी और कोई बहुत बड़ी घटना ना हो जाए, जैसे कोई मतलब आपदा ना आ जाए या कोई युद्ध ना हो जाए, तो भारत सरकार ने इनको जवाब जब दिया तो उन्होंने ये कहा कि भाई हमको ये लगता है कि इसको आप सौ परसेंट एक तरफ बता रहे हैं, लेकिन जो आप हमारा पॉजिटिव नंबर है वो है सत्तर परसेंट, तो हम सत्तर की तरफ भी जा सकते हैं।
जी। हम्म। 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 हम्म।
तो मुझे अभी तो नहीं लगता है कि अगर या तो बिल्कुल हमारा GDP ही कोलैप्स कर जाए, मतलब इकोनॉमिक ग्रोथ ही रुक जाए, तब तो हो सकता है कि हम सौ की तरफ बढ़ जाएंगे, लेकिन अदरवाइज हम जो है आ, मतलब अस्सी के आसपास तो हम कम से कम बने रह सकते हैं, ऐसा मुझे लगता है।
हम्म। जी बिल्कुल। जी बिल्कुल सर। तो मुझ मेरे मन में भी ये सवाल है और दर्शक के मन में भी ज़रूर होगा कि आम आदमी और देश की कर्ज लेने में क्या फ़र्क है सर?
देखिए, कर्ज, जैसे मैंने कहा ना कि हम सब एक बात जानते हैं कि हमारे मन में हमारा जो बचपन से हमको सिखाया जाता है कि भाई कर्ज लेना बुरी बात है, तो वो क्यों बुरी बात है?
हम्म। जी।
क्योंकि आपको उसको चुकाना है और आपके सिर पर एक तलवार हमेशा बनी रहती है।
हम्म।
तो कर्ज चाहे सरकार ले या आप लें या मैं लें, तब भी वो जो बात है वो वो खतरा हमको चुकाना तो है ही है वो पैसा।
आप। हम्म। जी।
तो अब इसमें बात ये है कि अच्छा कर्ज और बुरा कर्ज या खर्च कुछ भी नहीं होता है, लेकिन फिर भी अगर आप कर्ज लेकर मकान बना रहे हैं, मान लीजिए होम लोन लिया आपने,
हम्म। हम्म।
तो उस घर में आप रह पाओगे, मतलब आपको उसके लिए उसकी किस्त चुकानी पड़ेगी, हो सकता है पंद्रह साल बीस साल, लेकिन उस कष्ट के बाद में, उस कर्ज को चुकाने के बाद में आपकी अपनी एक छत होगी, आपका अपना घर होगा।
हम्म। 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 जी।
अब वही मान लीजिए आपने पर्सनल लोन ले लिया और आपने कहा कि चलो जी अब हम छुट्टी मना के आते हैं, तो जब आप, मैं ही नहीं कह रहा हूँ कि छुट्टी मनाने में कोई बुराई है, लेकिन अगर आपके पास पैसे नहीं हैं तो आप कर्ज लेके छुट्टी मनाने नहीं जाएँगे, क्योंकि उसका कोई फॉरेन मतलब आपको आनंद आ जाएगा, लेकिन लंबे समय में वो कर्ज आपको फिर से चुकाना है और उसका कोई, जैसे मैंने कहा ना, एक छत बन जाएगी, वैसे कोई छत आपके पास यहाँ नहीं बनाएगी।
हम्म। हम्म। पैसे नहीं है। हम्म। चुकाना ही पड़ेगा। है, है ही। उसके साथ ही सर इंटरेस्ट के साथ और ज़्यादा चुकाना पड़ता है।
जी, तो इसी से जुड़ी हुई बात ये आती है जब सरकार की बात हम करते हैं, जो मैंने शुरुआत में आपको कहा कि सरकार को दो तरह के खर्च करना है, एक तो जो है लोक कल्याण के लिए या सब्सिडी वाले खर्च करना है, और दूसरा है कि वो चीज़ों के निर्माण पे करना है।
हम्म। हम्म। जी। हम्म। हम्म।
ठीक है, तो जब अगर सरकार कर्ज लेके सड़क बना रही है, हाईवे बना रही है, एयरपोर्ट बना रही है, तो वो कोई मतलब उसमें खराबी इसलिए नहीं है कि कम से कम कोई संपत्ति का एक निर्माण हो रहा है जो आने वाले पचास सौ साल तक इस्तेमाल हो पाएगा।
हम्म।
बिजली के लिए मुफ्त बिजली दे रहे हैं, मुफ्त पानी दे रहे हैं, या मान लीजिए अब मुफ्त टिकट हो रहा है, बस टिकट हो रहा है, ट्रैवल हो रहा है, तो ये जो कर्ज लेके आप खर्च क्या कर रहे हैं, क्योंकि ये कर्ज जब आप ले रहे हैं इस समय, वो बाद में चुकाना है, देश को ही चुकाना, अगली पीढ़ी को ही चुकाना है, तो उससे कुछ आप ऐसे बनाएँगे जो अगली पीढ़ी के काम आएगा, या वो फिजूल खर्ची करेंगे।
मुफ्त, जी। ट्रैवल, हम्म, हम्म, हम्म। हम्म।
जो भी मैंने आपको जो उदाहरण दिया कि भाई आप छुट्टी मनाने जाना है या मकान बनाना है, तो यही वाली बात है दोनों के लिए, सरकार पर भी लागू होती है और यही बात हम पर भी लागू होती
हम्म। जी बिल्कुल। जी सर, आपने फिजूल खर्चे की भी बात की तो उससे मुझे श्रीलंका का एग्जाम्पल याद आ गया कि कैसे मुफ्त दे दे के दिवालिया घोषित हो गए श्रीलंका। हालाँकि और भी कई फैक्टर्स थे इसमें, लेकिन सर इस पूरे मुद्दे पे आपकी क्या राय है? मतलब अगर मैं कहूँ कि अगर एक इंसान की आमदनी बढ़ती है तो उसकी लिविंग स्टैंडर्ड भी बढ़ जाती है, तो वो कर्ज भी ज़्यादा लेता है, तो ऐसा ही कुछ आप कुछ कहना चाह रहे हैं, निष्कर्ष क्या है सर इसका?
है। जी जी, इसका निष्कर्ष यही है, और मैंने जो अपने न्यूज़लेटर में भी एक ही बात लिखी है कि अब जो ये कर्ज तो बढ़ा, इससे तो कोई इनकार नहीं कर सकता है, जो आपने बताया कि लगभग चार गुना देश पर कर्ज बढ़ गया है।
जी। जी सर। हम्म।
अब ये कर्ज का इस्तेमाल सही हुआ है या गलत हुआ है, ये आकलन बहुत कॉम्प्लेक्स है, मैंने और लोगों से ही बात की और एक्सपर्ट से बात की, तो इसका कोई बहुत ठोस फॉर्मूला है नहीं जो निष्कर्ष आप चाहती है।
हम्म। हम्म।
लेकिन मैंने दो आंकड़े निकाले जो कि हमको एक इंडिकेशन दे सकती है। मैं इसको निष्कर्ष नहीं बता रहा हूँ, मैं एक एक आपको संकेत दे रहा हूँ।
हम्म। ठीक है।
जो चालू साल का बजट है, इस साल का जो बजट है, उसमें केंद्र सरकार ने यह कहा है कि वो 10 लाख करोड़ रुपया कैपेक्स मतलब कैपिटल एक्सपेंडिचर पर खर्च करेंगे, ठीक है।
हम्म। हम्म।
मतलब कि आपने देखा होगा कि इस बार रेलवे पर काफ़ी खर्च हो रहा है, रोड पे काफ़ी खर्च हो रहा है। तो ये जो खर्च है ये अच्छा खर्च है।
हम्म।
अगर आप कर्ज लेके अगर ये चीज़ें बना रहे हो तो ये अच्छा काम कर रहे हो आप।
हम्म। ठीक है।
और अगर अब मैं इसको 2019 जब हम चूंकि वो दो मतलब पहले के कर्ज और अभी के कर्ज की तुलना कर रहे हैं, लेकिन अगर मैं सिर्फ तीन साल पहले भी जाऊं तो ये खर्च तीन गुना बढ़ गया है।
हम्म।
मतलब ये जो इंफ्रास्ट्रक्चर पर या जो कैपिटल एक्सपेंडिचर है ये तीन गुना बढ़ गया है।
हम्म। हम्म, हम्म।
तो तीन गुना बढ़ा मतलब क्या आप सही जगह, अगर आप कर्ज बढ़ा रहे हो लेकिन आप खर्चे भी सही जगह कर रहे हो, ये तो एक संकेत है।
कर रहे हो। हम्म। जी।
लेकिन एक दूसरा संकेत होता है कि सरकार की सब्सिडी कितनी है, और अभी हम सिर्फ केंद्र सरकार की बात कर रहे हैं।
हम्म।
तो जब आप सब्सिडी का आंकड़ा देखोगे तो चार लाख करोड़ रुपए का, मैं प्लस माइनस के आंकड़े में नहीं जा रहा हूं, लेकिन मोटा मोटा चार लाख करोड़ रुपए का प्रावधान सरकार ने बजट में किया हुआ है इस साल के लिए।
हम्म। हम्म। जी।
अब अगर आप यही उन्नीस में जाकर देखेंगे तो ये लगभग तीन लाख करोड़ के आसपास था।
हम्म।
तो अगर कैपिटल एक्सपेंडिचर जिस अनुपात में बढ़ा है उससे थोड़े कम अनुपात में सब्सिडी का खर्च बढ़ा है।
हम्म। जी।
तो ये जो सब्सिडी है ये है यूरिया पर है, ये है मुफ्त राशन पर है।
हम्म।
मैं कहूँगा कि कर्ज लेना अच्छा नहीं है, मतलब बहुत ज़्यादा कर्जा जब तक कि आपकी GDP नहीं बढ़े, जब तक आपकी आमदनी नहीं बढ़े।
पैसे जी। नहीं बढ़े।
तो अब तक तो हमने यहाँ तक आ गए, लेकिन जो 2028 का जो प्रेडिक्शन है वहाँ ना पहुँचे, इसके लिए ज़रूरत होगी सरकार को कि वो अपने खर्चे काबू में करें, और ख़ास करके ये जो एक पॉलिटिकल प्रेशर है
हम्म। हम्म।
रेवड़ी बांटने का, वो उस प्रेशर से सरकार को बचना होगा।
हम्म। जी बिल्कुल। बहुत बहुत शुक्रिया सर कर्ज के ऊपर हमसे बात करने के लिए। और शो के आखिरी सेगमेंट में जैसे हमने कहा था पहले आपको कि पिछले एपिसोड में हमने ओपीएस और nps को लेकर चर्चा की थी, उस पर आप बहुत सारे सवाल आए थे आपके, तो वह, वही मैं लेना चाहूँगी। आ, एक सवाल रवि जी, और ऐसे बहुत सारे सवाल आए हैं कि एमपी एमएलए को क्या क्या फैसिलिटीज मिलती है और पेंशन कितनी मिलती है, आ, इस पे तो आप कभी नहीं बताते।
नहीं नहीं, तो चूंकि देखिए हमने एक तो मैं अपने दर्शकों का बहुत बहुत आभारी हूँ कि उन्होंने पिछला जो पहला ही एपिसोड था उसमें उन्होंने बहुत जी भर के कमेंट किए और कुछ टिप्पणियां भी की, कुछ
हम्म। जी। हम्म।
तो हमारा कोई मंशा नहीं थी कि हम आपको ना बताएं कि कितना पेंशन मिलती है एमएलए या एमपी को।
हम्म। जी।
तो हमारे पास अभी जो आंकड़ा है वो है जो सांसद है उनको कितनी पेंशन मिलती है, मतलब साल का आंकड़ा बता रहा हूँ मैं अभी, क्योंकि अदरवाइज तो वो पच्चीस हज़ार रुपये महीने की होती है और दो टर्म में वो जाके सैंतीस हज़ार हो जाती है।
हम्म। हम्म। हम्म।
अभी हम बात कर रहे हैं कि सर, साल में कितना खर्च होता है पेंशन पर,
जी।
तो सत्तर करोड़ रुपया ये साल का खर्च है।
जी।
कितना ये याद रखिए, ठीक है।
सत्तर करोड़।
और जो केंद्र सरकार है, अगर आप केंद्र सरकार का पेंशन बिल देखेंगे, मैं अभी सिर्फ केंद्र सरकार की बात कर रहा हूँ, राज्य सरकार की बात नहीं कर रहा हूँ।
हम्म। हम्म।
हालांकि यहाँ पर हम एमएलए की बात नहीं कर रहे हैं, लेकिन अगर मान लीजिए आप एमएलए को जोड़ भी लेंगे, दस के गुना भी कर दोगे तो वो बढ़ के मान लीजिए इसका दस गुना भी हो गया तब भी सात सौ करोड़ होगा या हज़ार करोड़ होगा।
हम्म। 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 हम्म।
लेकिन अब आप इधर आके देखिए कि जो कर्मचारियों की, केंद्रीय कर्मचारियों की पेंशन है, हालांकि इसमें मैं ये बता दूं कि सैन्य दल भी इसमें शामिल है, मतलब सिर्फ सिविल कर्मचारी नहीं है, टेलीकॉम है, लेकिन जितने भी केंद्र सरकार जितना पेंशन पे खर्च करती है तो वो आंकड़ा लगभग जो है रोज का अगर आप एक दिन का, मैं अगर उस आंकड़े को निकालने जाऊंगा तो वो एक दिन का आंकड़ा सात सौ करोड़ रुपया बैठता है।
जी। हम्म। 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 जी। एक दिन का सात सौ करोड़ कह रहे हैं।
जी, तो मैं कह रहा हूँ कि जहां आप देख रहे हैं कि सत्तर करोड़ रुपया पूरे साल भर में खर्चा हो रहा है, तो वहां आप पाएंगे कि पूरे
हम्म। दिन का
पूरे दिन का, एक दिन का, मतलब ये लगभग जो है, जो हमने कैलकुलेशन निकाला कल लगभग तीन लाख करोड़ रुपया जो है खर्च होता है पेंशन पर केंद्र सरकार के कर्मचारियों पर।
हम्म। हम्म। हम्म।
तो छः सौ छियानवे करोड़ एग्जैक्ट आंकड़ा है। और जो साल का खर्च है, जो बजट के आधार पर मैं आंकड़ा बता रहा हूँ, वो है ढाई लाख करोड़, दो लाख चौवन लाख, दो सौ चौवन लाख करोड़ बेसिकली, नहीं माफ़ी कीजिएगा, two point five four lakh crore इतना ये पेंशन पे खर्च है।
हम्म। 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 हम्म।
तो ये बात ये बात कह रहे हैं कि भाई इनको ख़त्म कर दो और उनका, तो इनकी कोई तुलना नहीं है इस आंकड़े की। मैं कह रहा हूँ कि आप सत्तर करोड़ को खत्म है
जैसे कि ऑरेंज को कंपेयर नहीं कर सकते।
जी। और और इसमें एक और आखिरी बात मैं बता दूंगा चलते चलते दर्शकों को कि जो एक महाराष्ट्र के सांसद है बालू धानोरकर, उन्होंने एक चिट्ठी लिखी है सरकार को और उन्होंने ये कहा है कि आप ये बंद कर दीजिए पेंशन, क्योंकि मतलब करीब चार हज़ार लोगों को पेंशन मिलती है सांसदों को, उसमें से भी तीन सौ सांसदों का निधन हो चुका है और उन्होंने कहा ये नहीं मिलना चाहिए हमको, ये सांसदों को जो है ये नहीं मिलना चाहिए।
जी। हम्म। हम्म। जी। हम्म। हम्म हम्म। जी। हम्म।
तो मैं भी इसका समर्थन करता हूँ, मुझे कोई दिक्कत नहीं है अगर जो धानोरकर साहब जो कि खुद सांसद है, उन्होंने ही चिट्ठी लिखी है कि भाई ये पेंशन बंद होनी चाहिए। तो मैं ये कह रहा हूँ कि ये पेंशन बंद हो जाए या रह भी जाए, लेकिन कहाँ सत्तर करोड़ है पूरे साल का खर्च, और कहाँ ढाई लाख करोड़ है पूरे साल का सिर्फ़ केंद्र सरकार का खर्च।
हम्म।
और अगर आप इसमें राज्य सरकारों का जोड़ देंगे तो वो भी मेरे ख्याल से करीब तीन लाख करोड़ एक्स्ट्रा बैठता है।
हम्म।
कर्मचारियों की बात कर रहा हूँ। तो इसलिए जो ये बात कि भाई हमको ये बार बार कर्मचारियों की तरफ़ से कहा जाता है कि नहीं सांसदों को मिल रहा है तो सांसदों को अगर बंद भी कर देंगे तब भी सत्तर करोड़ रुपये बचेंगे।
हम्म हम्म। जी।
लेकिन आपका खर्चा जो है एक दिन का बैठ रहा है इस समय सात सौ करोड़।
सात सौ करोड़।
तो आप इसकी कोई तुलना ही नहीं हो रही है, ये मैं कहना चाह रहा हूँ।
जी। जी बिल्कुल। बहुत बहुत शुक्रिया सर आ, अपने समय के लिए और दर्शकों के सवाल के जवाब भी दे, देने के लिए। और दर्शकों का भी बहुत बहुत आभार इसी तरह से अपने सवाल पूछते रहे रहे और इस एपिसोड के बारे में आपका क्या कहना है, आपकी क्या राय है, वो भी कमेंट सेक्शन में हमें बताएँ और हम पूरी कोशिश करेंगे कि नेक्स्ट एपिसोड में आपके सवाल लिए जाए और ये एपिसोड आपको कैसा लगा वो भी कमेंट सेक्शन में बताएँ। तब तक के लिए देखते रहिए BIZ Tak.